बूर्णिंग स्टुडेंट आज का हमारा टॉपिक है ड्रग अडिक्षन एंड ड्रग अब्यूस यह हमारा सोशोलोजी का टॉपिक है और यह जेनम फस्तियर स्टुडेंट के लिए और इसको जेनम सेकेंडियर वाले भी पढ़ सकते हैं उनके भी टॉपिक में है अलकोहल ड ड्रग अडिक्षन ड्रग का मतलब दवाएं अडिक्षन मतलब किसी चीज की लट लगना या किसी चीज का लट लगना तो ड्रग अडिक्षन मतलब होता है दवाओं की लट लगना और ड्रग अब्यूस का मतलब होता है नसीली दवाओं क्या नसीली दवाओं की लट लगन तो हम बच्छों स्टार्ट करते हैं इंट्रोडक्शन से कि ड्रग आर इंटॉक्सिकेटिंग केमिकल सबस्टेंस जो ड्रक्स होती हैं दवाईयों होती हैं इंटॉक्सिकेटिंग मतलब नसीले पदार्थ मतलब केमिकल सबस्टेंस की बनी होती हैं केमिकली रूप से बनी तो स प्रभाव डालते हैं अंडर नार्क्टिक जो ट्र act होती हैं इनको हम लोग मादक भूलते थे न किसके अंदर आती हैं। द्रक्स के अंदर आती है, हिरोईन, अचरस, अफीम, यह सारी चीज़े, उसके बाद, psychologically, drugs are the substance which affects the brain and nervous system of the individual, अगर psychologically देखा जाए, तो जो drugs होती है, दवाएं होती है, एक substance होती है, जो क्या करती है, effect डालती है, इंसान के brain पे और उसके nervous system पे, किसी भी single इंसान के brain पे और उसके nervous system पे यह drugs जो होती है, वो क्या डालती है, असर डालती है, तो सबसे पहले हैं बच्चे आपको बताते हैं, drug abuse क्या होता है, is the use a such substance which are harmful to body and mind, drug abuse किसे बोलते हैं, वो drugs, वो substance, धियाब्य करते हैं, प्रियोग करते हैं, और उन drug का प्रियोग क्या होता है, which are harmful to body and mind, जो हमारे body, जो हमारे सरीर को और जो हमारे दिमाग को क्या करती हैं, नुक्षान पहुछाती हैं, वो drugs को हम लोग क्या कहते हैं, drug abuse कहते हैं, जो लोग बहुत जादा ड्रग्स लेते हैं और उनके दिमागी और सारी रूप से वो काबू में नहीं रहते हैं उन इनसान को हम लोग बोल सकते हैं कि यह बहुत जादा ड्रग लेता है उसके ज़सा से बचचो ड्रग एडिक्शन देनोट फिजिकल डिपेंदेंट्स औन ड्रग्स एडिक्शन is that इन विच परसन इन डिपेंदेन ड्रग्स एडिक्र से ओंड़ से काम करने के लिए मतलब काम धंदा करने के लिए काम दंदा करने के लिए फिजिकल रूप से किसी चीज में आगे जाने के लिए वो दवा का उप्रयोग करते हैं लट्ट उसे कहते हैं इन विश्पर्सन इस डिपेंड उन ट्रग्स पर फुली तरीके से क्या होता है इस पर आधारित होता है फॉर इस फिजिकल एक्टिविटीज करने के लिए। अगर वह ड्रक्स नहीं ले रहा है उसके पास है नहीं तो उसका बॉड़ी पार्थ करती वह क्या हो जाएगी फिर उसके बॉड़ी पे प्रभाव पड़ेगा तो द्रग अडिक्शन हम लोग फीजिकली में जैसे तो हपनी नाया वह बहुत तेजी तक बहुत दूर तक दोड सकी तो यह क्या होगे drug addiction तो जब भी वह दोड़ेंगे तो उनको वह दवा की जरूरत पड़ेगी उसकी बाद next बच्चो drug addict may use any drugs or substance which is suitable and available जो उनके उनकी तरह उनकी हिसाब से suitable होगी और वहां पे अवलेबल होगी जहाँ पर रहते हैं तो बच्चो यह हो गया drug addiction और अब आपको बताते हैं साइनन्स सिम्टम्स क्या हैं ड्रग अडिक्शन की इस ट्रॉंग डिजायर टू टेक ब्रग मतलब उनके अंदर बहुत जादा इच्छा होगी ड्रग लेने की दूसरा है इस ट्रॉंग डिटर्मनेशन टू गेट इट अनी कॉस्ट और उनके अंदर ब वो कम होगा की जगा पर पूर्णे में गेम्स खेलने में घर और गोइं काम करने में उनका बहुत जादा कम होगा इर्रिसपॉंसिबल बहँई करेंगे दर वदर घूमते से रहेंगे किसी बी चीज़ से मतलब होगा उसके बाद बच्चों नेक्स है absence from home and school or place of work और बच्चों वो क्या होंगे absence अगर उनको देखा जाए तो वो हर जगा से क्या होंगे absent होंगे, मतलब दिखें नहीं रहेंगे जैसे कि घर पे, school में place of work, मतलब जहां पे काम करते हैं वहां पे अगर उनको ढूना जाएगे तो inability to drive cars and scooter बच्चों क्या होगा trimmer, trimmer मतलब क्या होगा कि उनके हाथ पर जो है वो कापेंगे hands and leg, उनके हाथ और पर जो है वो कापते रहेंगे पूरे टाइम but inability to drive cars and scooter और साथ में वो क्या, जो car है scooter है, motorcycle है cycle है, यह सारी चीज़ जब वो चलाएंगे तो उनके हाथ पर कापेंगे और उन चीज़ों को वो आसानी से drive नहीं कर पाएंगे पच्चों next है suicidal tendencies और उनकी अंदर आत्मत्या करने की बहुत ज़्यादा इच्छा रहेगी वो drugs वगरा जो लेते हैं तो उनके अंदर हमेशा आत्मत्या करने की सोच विचार आते रहेंगे उसके बाद injection marks on arms and thighs अगर वो injections से दवाईया लेते हैं तो उनके पूरे arms में मतलब arms में और thighs में उनके सब जगा मतलब injection drugs inject करने के निसान पाए जाएंगे अगर वो injection inject करते होंगे अपने body में तो उसके बाद next है बच्चो causes of drug मतलब drug के cause क्या है मतलब कारड क्या हो सकते हैं अगर कोई drug addiction है तो उसके कारड क्या हो सकते हैं bad company जो जिनके साथ वो रहते हैं जो उनका friends group होगा friends circle होगा जिनके साथ वो उठते बैठते होंगे वो भी क्या होंगे बुरा होंगे मतलब वो लोग भी drugs लेते होंगे तब ही वो भी drugs ले सकता है उसके बाद to satisfy curiosity और कुछ लोग होते हैं अपनी curiosity को satisfy करने के लिए मतलब कुछ लोग curiosity होती हैं उनके अंदर करके देखते हैं कैसा होगा BRP के देखते हैं लेके देखते हैं कैसा लगता होगा तो कुछ लोग curiosity के चक्तर में क्या करते हैं एक दो बार लेते हैं फिर उसके बाद ना उनकी वही क्या हो जाती है फिर वो ड्रक्स के एडिक्ट हो जाते हैं मतलब उनको लग लग जाती है उसके बाद next easy availability of intoxicants दूसरा करण ये भी हो सकता है कि जो intoxicants हैं जो भी मादक दवाईया हैं वो easily market में available हैं मतलब कहीं से भी वो उन सारी चीजों को लोग ले सकते हैं और साथ में हमारे देश में क्या है education level बहुत जादा कम है तो लोग education level तो कम है ही अपने फैशन के लिए ये सारी चीजों का यूज करते है फिर एक दिन उनको क्या हो जाता है वह उसकी इसके अडिक्ट हो जाते है उसके बाद pop culture आजकल क्या है बहुत ज़्यदा pop culture है बहुत ज़्यदा लोग drugs को क्या करते है बहुत आहमियत देते हैं बड़े बड़े सहरों में क्या है Hong Kong और अगरा में क्या है pop culture है वहाँ पे बहुत बड़े बड़े पॉप कल्चर है बहुत बड़े बड़े लैप्स है पॉप है जहां पे लोग जाके डांस करते है बलग पिशन के चक्र में अपने उसके चक्र में एक दिन बहुत हैं अपने गड़े पी गशन के उसके घ्यान नहीं देते हैं दो बच्चे भी द्रग अदर फैमली मिम्बर्स या फिर घर पर कोई दूसरा में जो इन द्रग लेता है या फिर अलकोहल लेता है या फिर जरस गांजा अफीम कुछ भी लेता है तो घर पर क्या होता है जो बच्चे होते हैं वो देखते हैं पापा ले रहे हैं बाबा ले रहे हैं दादा दादी कोई भी ले रहा है घर पे चाचा भाई बहन कोई भी तो एक बार व हर जगह कहीं फि फी ड्रग अच्छे साफ्लेबल है और इसमें बहुत अच्छा भाता पैसा भी मिलता है अगरे वो लोग बच्चों को पाहले फरी में थोड़ा थोड़ा देते हैं उसके बदल बच्चों को चिलत लग जाती तो व लोग उस चीज को खरीदने लगते तो वरड़ वाइड ड्रग माफिया के वजा से काभी एक यह पासे कमाने का भी एक कारण हो सकता है इसके बाद बच्चों next है control of drug abuse and addiction अब कैसे हम लोग इस चीज को control कर सकते सबसे पहले क्या करना होगा strict control over drug smuggling सबसे पहले क्या होगा जो पुलिस पगएरा हैं जो हमारे आहां का जो कानुन है उनको क्या करना चाहिए strictly मतलब बहुत कठोड तरीके से क्या करना चाहिए जो भी drug का yogurt में इधर वेधर से drug supply होती उसको क्या करना पड़ेगा बंद करना पड़ेगा चोन्ड जेंट अधिट वाई eti tyiwe of doctors nurses towards drug addiction और इसमें क्या होते हैं जो नर्स वगेरा और दॉक्टर्स वगेरा हैं उनको अपना behavior चेंज करना होगा किसके टूर्स जो drug addicts हैं उनके टूर्स चेंज करना होगा और उन्हें समझाना होगा उसके बाद नेक्स्ट क्या है बच्चो एजुकेटिंग प्यूपल रिगार्डि उसके अनक्स treatment of addicts और जो भी alcohol dependence हो गया है जो उनको alcohol लेते हैं लोग उन सारे लोगों को या फिर्टु चारज अफीम गादा यह सारी चीज़े लेते हैं addict हो गया है उनको क्या करेंगे treatment करेंगे उनको छोड़वाने की कोसिस करेंगी आज बहुत आजकल बहुत सारे खुले में जैसे कि नसा मुप्ति केंद्र वगएरा है वहां पर ले जाने पर क्या होता है कि जो भी drug addict है वह उस चीज़ को लोग वहां पर रखते हैं कुछ मंत के लिए कोर्स होता है कितने दिन तक रखते हैं तो लोग को वहां पर लेके जात सोचल ओप्डेयरा लगवान चाहिए उन लोगों पर नेयुक्त के लिकवे और छंप थेUM तक द्रना चाहिए उसके बाद क्या करना चाहिए उसके बिर लास्ट इंप्लांटेशन आफ नौर्कोटिक ड्रक्स और साइक्ट चलाया गया है जहां पर आट नार्कोटिक ड्रक्स मादक दवाएं हैं साइकोट्रोफिक सब्स्टेंस जो साइको मतलब जो साइकोपेशन हैं जिनके लिए यूज की जाती हैं उनका स्टिक्ट इंप्लांटेशन होना चाहिए ताकि लोग उन्स चीजों का अडिक्ट ना हो सके तो बच्चों यह आज का टॉपिक था हमने आपको इंप्रेक्शन ब हमने आपको बताया तो यह था आज का टॉपिक अगर फैंक यू अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो आप हमसे क्लियर कर सकते हैं थैंक यू सो मच